ये रहा HP Victus और इसे यूज़ करते हुए मुझे दो साल से भी ज़्यादा का टाइम हो चुका है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे cheapest HP Victus laptop के बारे में। अगर आपका बजट बहुत कम है, फिफ्टी थाउजेंड से भी कम है, तो आपको कौन सा मॉडल लेना चाहिए, कौन सा बेस्ट रहेगा, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड से कम में भी HP Victus के अलग अलग मॉडल आते हैं। और ये जो मॉडल है मेरे पास HP Victus 16 है, Ryzen five fifty six hundred H, R T X thirty fifty. और जब मैंने इसे बाई करा था उस टाइम इसका जो प्राइस था वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड था। लेकिन आजकल आप देख सकते हैं कि इस तरह के स्पेक्स के साथ में HP Victus के जो लैपटॉप है सिक्सटी थाउजेंड में आराम से मिल जाते हैं। लेकिन हम इस वाले मॉडल की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं दूसरे मॉडल की। और ये लैपटॉप काफ़ी ज़्यादा भारी है तो अब हाथ में भी दर्द होने लगा तो अब इसे रख देता हूँ। आज मैं इस वीडियो में आपके वो डाउट भी क्लियर कर दूंगा कि विक्टस में हिंज प्रॉब्लम है, कि बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं है, या फिर ये ज़्यादा लॉन्ग टर्म तक नहीं चलेगा। तो विक्टस को रिकमेंड करने का जो मेरा कॉन्फिडेंस है वो आता है मेरे एक्सपीरियंस से, क्योंकि दो साल से भी ज़्यादा का टाइम हो गया है यूज़ करते हुए, तो मुझे ऐसी कोई भी आज तक प्रॉब्लम नहीं आई है। और हिंज को लेकर के भी जो मेरा एक्सपीरियंस है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और एक बात मैंने और नोटिस करी, एचपी और डेल के ब्रांड के ऊपर लोगों का काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट है। तो अगर आपका बजट काफ़ी ज़्यादा कम है, आपको गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए एक अच्छा लैपटॉप लेना है, तो ये वाला लैपटॉप आप ले सकते हैं HP Victus 16। इसका जो भी प्राइस है फोर्टी सिक्स थाउजेंड है। तो बात करते हैं इस लैपटॉप के स्पेक्स की। इसमें आपको Ryzen five fifty six hundred H C P U मिलता है, साथ में G T X sixteen fifty G P U मिलता है। और इस लैपटॉप में एट जी बी की रैम है डी डी आर फोर, और आप अपग्रेड कर सकते हैं थर्टी टू जी बी तक। और जो कि आपको HP Victus 15 के जो मॉडल आते हैं उनमें आप सिक्सटीन जी बी तक ही अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन इसमें आप थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। साथ में फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी मिलती है। लेकिन HP Victus 16 के जो मॉडल आते हैं ज़्यादातर में जो है आपको एक्स्ट्रा एस एस डी का स्लॉट भी मिलता है, दो स्लॉट मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे क्लियरली डिस्क्रिप्शन में मेंशन नहीं है कि इसमें एस एस डी के लिए स्लॉट मिलता है या नहीं मिलता है। लेकिन अगर आप HP Victus 15 के साथ में जाएंगे तो उनमें तो आपको एस एस डी के लिए एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलता है। साथ में इस लैपटॉप की अच्छी बात यह है कि इसमें जो आपको बड़ी डिस्प्ले मिलती है 16.1 इंच के, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, 250 निट्स की ब्राइटनेस और 45% एन टी एस सी है। और HP Victus 16 का ये फ़ायदा है कि इस बजट के अंदर जो 15 वाले आते हैं तो उनमें आपको 53 वाट आवर की बैटरी मिलती है, लेकिन जो 16 है इसमें आपको 70 वाट आवर की बैटरी मिलती है। तो अगर आपको बैटरी बैकअप अच्छा चाहिए लैपटॉप में तो भी आप इस लैपटॉप के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि आपको नॉर्मल यूज़ में 5 आवर तक का बैटरी बैकअप तो मिल ही जाएगा। तो ये इस लैपटॉप का एक प्लस पॉइंट है। साथ में विंडो 11, एम एस ऑफिस वगैरह वगैरह वो आपको सब इस लैपटॉप में मिल जाता है। तो 50,000 के अंडर अगर आप इस मॉडल के साथ में जाएंगे तो आपको अपग्रेडेबिलिटी का ऑप्शन थोड़े से बेटर मिलेंगे, बैटरी बैकअप अच्छा मिलेगा और इसमें आपको बड़ी डिस्प्ले मिलेगी। तो ये इस लैपटॉप के बेनिफिट है अगर आप इस लैपटॉप के साथ में जाते हैं। और इस लैपटॉप का जो प्राइस है वो भी काफ़ी कम है, अभी इसका प्राइस 46,000 है, फ्यूचर में और कम भी हो सकता है। अब बहुत सारे लोगों का डाउट्स होता है कि हमें कोडिंग प्रोग्रामिंग के लिए लैपटॉप चाहिए, ऑफिस यूज़ के लिए लैपटॉप लेना है, तो भी आप इस लैपटॉप के साथ में जा सकते हैं। अगर आपको कोडिंग प्रोग्रामिंग के अलावा थोड़ा सा जीपीयू से रिलेटेड टास्क भी करने हैं, जैसे कि थोड़ी बहुत गेमिंग वगैरह, वीडियो एडिटिंग वगैरह करनी है, तो इसमें ये फ़ायदा मिलेगा कि अगर आप डेडिकेटेड जीपीयू वाले लैपटॉप के साथ में जाते हैं इस प्राइस के अंदर, तो उनमें आपको इतना अच्छा बैटरी बैकअप और लैपटॉप में नहीं मिलता है। लेकिन इसमें 70 वाट आवर की बैटरी मिलती है, तो बैटरी बैकअप इसमें काफ़ी अच्छा मिलता है।
और ऊपर से अगर हम बात करते हैं इस लैपटॉप के डिज़ाइन की, तो वो भी एक बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन मिलता है। अब बात करते हैं रियल प्रॉब्लम की। बहुत सारे लोग कहीं पे पढ़ लेते हैं, कोई कमेंट कर देता है कि HP Victus तो ख़राब है, बहुत जल्दी ख़राब हो गया, मेरे पास भी था उसका हिंज ख़राब हो गया, वो सो, मतलब बहुत सारे डाउट्स होते हैं लोगों के। तो आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, बिल्ड क्वालिटी कैसी है वगैरह वगैरह। तो देखो, जो मेरा एक्सपीरियंस है, अगर आप मेरे पे ट्रस्ट करते हैं तो दो साल से ज़्यादा का टाइम मेरे को यूज़ करते हुए हो गया है। तो हार्डवेयर लेवल पे मुझे इसमें ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है आज तक, और सॉफ्टवेयर लेवल पे भी मुझे वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। छोटे मोटे बग्स वगैरह देखने को मिलते हैं, जैसे कि विंडोज़ अपडेट में वो अपडेट करते हुए फिक्स हो जाते हैं। अगर हम बात करते हैं हिंज की, तो जब मैं इसे एडजस्ट करता हूँ तो मुझे सेम वही प्रेशर लगाना पड़ता है जब मैंने इसे स्टार्टिंग में जो है वो बाई किया था। इसके हिंज में कोई भी लूजनेस देखने को नहीं मिली है। लेकिन हाँ, आपको थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ेगा। अगर आप लैपटॉप को जो टेबल पे पटक के मार रहे हो तो थोड़ा सा इसमें डैमेज तो होगा ही। हिंज को ओपन कर रहे हो तो झटके से, तो अगर आप केयर नहीं कर रहे हो तो कोई भी लैपटॉप आप ख़राब कर सकते हो। तो मेरे दो साल के एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आप इस लैपटॉप को ले सकते हैं, लैपटॉप लंबा चलेगा। और मैं इसी लैपटॉप को यूज़ करता हूँ, इसी पे मैं अपनी वीडियो को एडिट करता हूँ जो भी आप यूट्यूब पे देखते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग विक्टस का कोई भी मॉडल हो, अगर आप किसी और प्राइस के अंदर भी लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। अगर आपका कोई और डाउट हो तो कमेंट करके बताइए। अगर आपको लैपटॉप बाइंग गाइड चाहिए तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे डीएम कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ ऐसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।